चलिए गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और हम गोल्जी अपैरेटस, एक और सेल ऑर्गेनेल के बारे में पढ़ लेते हैं। ये एक खास तरीके का कोशिका अंग है जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ही मिलकर बना है, मतलब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने ही इसका निर्माण किया है। किसका? गोल्जी अपैरेटस का। गाइज आप देख सकते हो इसकी जो डेफिनेशन है बहुत ही, कहने को, कहने को इसकी डेफिनेशन बहुत ही ईजी है, लेकिन उसको समझना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसकी डेफिनेशन क्या कहती है? It consist of membrane bound vesicle which are arranged parallel to each other and these are arranged in a stack. Stack मतलब होता है गुच्छा टाइप में। आप देख सकते हो यहाँ पर ग्रुप हो गया, एक गोल्जी हो गई, एक गोल्जी हो गई, एक गोल्जी हो गई, तो तीनों मिलकर क्या बना लिया कि स्टैक बना लिया, ठीक है। तो ये कैसे हैं आपस में पैरेलल टू ईच अदर है, मतलब एक दूसरे के पैरेलल हैं, और इनको बोलते हैं सिस्टर्न्स। सिस्टर्न्स यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, सिस्टर्न्स लिखा, यहाँ पर फ्लैश हो रहा होगा। तो गाइज ये क्या करते हैं, ये पैकेजिंग का काम करते हैं, ये मॉडिफिकेशन का काम करते हैं एंड ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं। किसका? मटेरियल का। किसका? मटेरियल का। देखिए होता क्या है, जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो कुछ मटेरियल बनाती है, ठीक है। अब उसने जो मटेरियल बनाया वो अभी यूज़ करने लायक नहीं है, तो जो GOLGI BODY है वो क्या करती है, उस मटेरियल को एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ले लेती है और उसको मॉडिफाई करती है। क्या करती है, उसको मॉडिफाई करने के बाद वो उसको फर्दर ट्रांसपोर्ट करती है, उसका परिवहन होता है। देख लीजिए, these membrane structures, these membrane structure are connected with endoplasmic reticulum, ठीक है। किससे कनेक्ट होते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। इनका मेन फंक्शन क्या, क्या होता है गोल्जी अपरेटस का? गोल्जी का आएगा स्टोरेज, मतलब चीज़ों को इकट्ठा करना, जो हमारा मटेरियल प्रोड्यूस हुआ है उसको इकट्ठा करना, उसकी मॉडिफिकेशन करना और फर्दर उसकी पैकेजिंग करना और उसका ट्रांसपोर्टेशन करना। गाइज जो GOLGI BODY है उसको हम traffic police of the cell भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ सकता है, which of the organelle in the cell of eukaryotes is known as the traffic police of the cell? The answer will be Golgi apparatus, GOLGI BODY. इसके कई सारे नाम होते हैं, Golgi apparatus, GOLGI BODY, idiosome, ठीक है। और प्लांट्स में गोल्जी अपरेटस की जगह हमें डिक्टियोसोम देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? डिक्टियोसोम। यहाँ पर आ रहा होगा स्क्रीन पे डिक्टियोसोम, और उसकी स्पेलिंग आप देख लीजिए। मतलब प्लांट्स में जो काम गोल्जी अपरेटस एनिमल सेल में कर रही है वो काम प्लांट्स में कौन करेगा? डिक्टियोसोम। और जो गोल्जी अपरेटस है इसको डिस्कवर किया था एक साइंटिस्ट थे कमीलो गोल्जी, मेरे साथ बोली कमीलो गोल्जी, उन्होंने इसको जो है वो डिस्कवर किया था। तो गाइज ये इस छोटा सा मैंने आपको बता दिया कि GOLGI BODY क्या होती है।
थोड़ा हम इसको और देखते हैं फर्दर। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब हम थोड़ा और इसको देख लेते हैं, इसको थोड़ा डिटेल्स में कर लेते हैं। देखिए ये क्या करता है, जो सिंपल शुगर होती हैं, कैसी सिंपल शुगर, सिंपल मतलब कि आ, सरल शुगर आप कह सकते हो, मतलब जिनका स्ट्रक्चर कैसा होता है सिंपल, उनको एक कॉम्प्लेक्स शुगर्स में कन्वर्ट कर देता है। कौन कन्वर्ट कर देता है बच्चों? गोल्जी अपैरेटस, ठीक है। और ये क्या करता है, LYSOSOME की फॉर्मेशन करता है। आपसे एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि LYSOSOME की फॉर्मेशन किसने करी, देन आपको आंसर देना है LYSOSOME की फॉर्मेशन जो किस जो करी है वो करी है गोल्जी अपैरेटस ने, यानी कि LYSOSOME किससे बना है, गोल्जी अपैरेटस से। देखिए एक चेन बन गई है यहाँ पर, एक चेन बन गई है। ये चीज़ आपको कोई टीचर नहीं बताएगा और ये चीज़ आपको 9th क्लास में देखने को नहीं मिलेगी, ये सारी चीज़ें आपको 11th क्लास में देखने को मिलेंगी। आप अब 10th क्लास आपने पढ़ी हुई है, आपने 9th क्लास भी पढ़ी हुई है, लेकिन अब आप किस में जाएंगे, 11th क्लास में। 11th क्लास में आपको बायोलॉजी चूज़ करनी है। तो उधर मैं आपको एक काम की चीज़ बताता हूँ जो आपको हमेशा काम देगी। देखिए जो हमने ये तीन चीज़ें पढ़ी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, Golgi body, endoplasmic reticulum, then Golgi body या गोल्जी अपैरेटस, दोनों एक ही चीज़ें हैं, GOLGI BODY का हो या अपैरेटस का हो, एक ही बात है, ठीक है। उसके बाद हमने बा, बात करी थोड़ी सी LYSOSOME की। LYSOSOME देखिए ये क्या है बच्चों, ये एक तीनों मिले हुए हैं, ये तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से GOLGI BODY बनता है, GOLGI BODY से LYSOSOME बनता है। आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए। ये तीनों आपस में कोऑर्डिनेटेड होते हैं। कैसे होते हैं? कोऑर्डिनेटेड, मतलब कि इन तीनों का फंक्शन एक दूसरे पर डिपेंडेंट है। देखिए GOLGI BODY का फंक्शन किस पे डिपेंडेंट है, GOLGI BODY की फॉर्मेशन होना किस पे डिपेंड कर रहा है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर। LYSOSOME की जो फॉर्मेशन है वो किस पे डिपेंड करती है, GOLGI BODY पर। तो आप देख सकते हो एक चेन बन गई है और इसे बोलते हैं एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। इसको क्या बोलते हैं, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। ऐसे कौन से तीन सेल ऑर्गेनेल हैं जो एक कोऑर्डिनेटेड सिस्टम बनाते हैं सेल के अंदर, ये आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है। हायर कंपटीशंस में इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। देन आपको आंसर मारना है, endoplasmic reticulum, Golgi body and lysosome together they form a endomembrane system because their functions are coordinated. उनके फंक्शंस कैसे होते हैं, कोऑर्डिनेटेड, मतलब कि वो फंक्शंस आपस में कैसे होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। इन सब का काम करना जो है वो आपस में जुड़ा हुआ है, ठीक है। आई होप आपको ये सब क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट ऑर्गेनेल की तरफ बढ़ते हैं गाइस। तो चलिए गाइस हम थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं और हम एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के एक और ऑर्गेनेल के बारे में पढ़ लेते हैं, वो है LYSOSOME, लयन काय। देखिए LYSOSOME को जो है वो suicidal bag of the cells भी कहा जाता है। देखिए LYSOSOME जो है उसके अंदर कुछ हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स। जो ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स हैं इनको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम तैयार करता है। जो खुरदुरा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो इनको तैयार करता है।
तो जो ये सुसाइडल बैग्स है, इनका काम क्या होता है आप सोचेंगे। देखिए सुसाइडल बैग का जो काम है वो ये है कि मान लीजिए सेल के अंदर कोई बैक्टीरिया एंटर कर रहा है। अगर सेल के अंदर कोई बैक्टीरिया एंटर कर रहा है तो सेल के लिए ये अच्छी बात नहीं है, खतरे की घंटी है। इस खतरे की घंटी को LYSOSOME सुन लेता है और वो वहाँ पर आ जाता है और वो बर्स्ट हो जाता है। LYSOSOME के अंदर जो एंजाइम्स होते हैं वो उस बैक्टीरिया को तबाह कर देते हैं। क्या करते हैं? उस बैक्टीरिया को तबाह कर देते हैं। या फिर कोई भी सेल ऑर्गेनेल है, कोई भी कोशिका अंग है, अब वो पुराना हो चुका है, अब हमें उसकी ज़रूरत नहीं है। अब सेल क्या करेगी, देखेगी कि अब न्यूक्लियस क्या करेगा, ऑर्डर करेगा। न्यूक्लियस क्या करता है, ऑर्डर करता है पूरी सेल को, क्योंकि न्यूक्लियस का एक बॉस है, न्यूक्लियस उस कंपनी का बॉस है। जो ये पूरा सेल है एक कंपनी है और इस कंपनी का बॉस न्यूक्लियस है, वो सबको काम करवाने के लिए बोल रहा है। उसने LYSOSOME को कहा देखिए ये वाला जो ऑर्गेनेल है वो डेड हो चुका है, हमारी माइटोकॉन्ड्रिया डेड हो चुकी है। मान लीजिए हमारी माइटोकॉन्ड्रिया डेड हो चुकी है तो तो न्यूक्लियस बोलेगा LYSOSOME से कि जाओ इसे तबाह कर कर आओ, ये अब डेड हो चुकी है, इसका कोई यूज़ नहीं है। तो LYSOSOME उधर जाएगा, उस डेड ऑर्गेनेल के पास जाएगा, उस मृत कोशिका अंग के पास जाएगा और उसे तबाह कर देगा। तो गाइज LYSOSOME जो है वो क्या है? LYSOSOME are the disposal system of the cell. आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि LYSOSOME को क्या बोलते हैं? Suicidal bag of the cell, एक क्वेश्चन ही बन सकता है। Disposal system of the cell कौन बनाता है? LYSOSOME बनाता है, लयनकाय बनाता है, क्योंकि इनको disposal system of the cell बोला जा रहा है। इसका जो रीज़न है वो ये है because they clean up the cell, वो सेल की सफाई करते हैं बाय डाइजेस्टिंग, उस चीज़ को डाइजेस्ट करके। किस चीज़ को डाइजेस्ट करके? फॉरेन, बाहर से आने वाले मटेरियल को, जैसे कि बैक्टीरिया, मान लीजिए बैक्टीरिया एंटर किया, उसको जो है LYSOSOME डिस्ट्रॉय कर देगा। या फिर कोई फूड पार्टिकल है, कोई फूड पार्टिकल है, अब वो भी यूज़ के लायक नहीं है सेल के अंदर, मान लीजिए वो पुराना हो चुका है, उसको भी ख़त्म कर देगा। और ओल्ड ऑर्गेनेली, ओल्ड ऑर्गेनेली यानी पुराना जो कोशिका अंग है जिसकी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई, यानी जिसका कोई यूज़ नहीं है, उन सबको कौन डेड कर देगा, उन सबको कौन ख़त्म कर देगा, वो है हमारा LYSOSOME। तो LYSOSOME क्या करता है, वो सफाई करता है सेल की, ठीक है। अब LYSOSOME में एक छोटी सी चीज़ और है गाइस, क्या आपने कभी सोचा है LYSOSOME को suicidal bag of the cell क्यों बोला जाता है? ऐसा इसलिए है क्योंकि देखिए गाइज, अगर सेलुलर मेटाबॉलिज्म में, सेलुलर मेटाबॉलिज्म में, सेलुलर मेटाबॉलिज्म का मतलब ये है कि सेल के अंदर जितनी भी प्रोसेसेस हो रही हैं उनमें कोई डिस्टर्बेंस आ जाए, मान लीजिए सेल डैमेज हो चुकी है, अब वो उन प्रोसेस को करने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है। अगर सेल उन प्रोसेस को करने के लिए तैयार नहीं है, असक्षम है उन प्रोसेसेस को करने के लिए, तो जो LYSOSOME है, तो जो LYSOSOME है वो बर्स्ट हो जाता है। क्या हो जाता है? बर्स्ट, बर्स्ट हो जाता है, ठीक है। जब LYSOSOME जो है वो बर्स्ट हो गया तो क्या होगा, वो बर्स्ट होने के बाद इसके जो एंजाइम्स थे, कौन से एंजाइम्स मैंने बताए, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स। आप इसको अपने दिमाग में बिठा लीजिए, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स। जो ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है ये पूरी सेल को ही तबाह कर देंगे।
एक तरीके से उसने खुद का ही मर्डर कर लिया, जिस जगह वो रह रहा था उसने उस जगह को तबाह कर लिया। तो इसको क्या बोलते हैं, खुद का खुद को ख़त्म कर देना, इसको खुदकुशी बोलते हैं। और इसीलिए इनको सुसाइडल बैग कहते हैं, क्योंकि इन्होंने खुद के अस्तित्व को ही ख़त्म कर लिया। गाइस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। The whole cell, the whole cell will be destroyed by the lysosome. Why the whole cell will be destroyed by the lysosome? आपसे ये भी पूछ सकता है। Then you will answer due to the disturbance in the cellular metabolism. अच्छा, एक मैं इंटरेस्टिंग चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर करा देता हूँ जी। मेटाबॉलिज्म वर्ड होता है, मेटाबॉलिज्म, ठीक है, इसके बारे में वैसे कोई आपको बताएगा नहीं, फिर भी मैं कोशिश करूँगा आपको इसको समझाने की। देखिए जो मेटाबॉलिज्म वर्ड है, ये जो वर्ड है ये दो वर्ड से मिलकर बना है। मतलब कि जो मेटाबॉलिज्म वर्ड होता है ये दो प्रोसेसेस से मिलकर बना होता है। एक होती है हमारी प्रोसेस एनाबॉलिक, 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 ठीक है, एक होती है हमारी कैटाबॉलिक, कैटाबॉलिक। मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहा हूँ, काम आएगी आपके। जो एनाबॉलिक प्रोसेस होती है बेटा, इसमें एनर्जी जो है बनती है। एनर्जी क्या बनती है, इसमें क्या होता है, एनर्जी बन, एनर्जी है वो बनती है। क्या होती है एनर्जी जो है, एनर्जी जो है वो हमारे पास बन रही है। क्या हो रहा है बेटा, बन रही है, बनती है, ठीक है, बनती है इसमें एनर्जी एनाबॉलिक प्रोसेसेस में। जबकि जो कैटाबॉलिक प्रोसेसेस होती हैं इसमें जो ये बनी हुई एनर्जी है इसका यूज होता है। एक तो हमने क्या करा, एनर्जी को बनाया, उसका यूज किया, अब इस पूरे को हमने जब जोड़ दिया तो हमें मिलता है मेटाबॉलिज्म, यानी कि मेटाबॉलिक एक्टिविटी, यानी कि मेटाबॉलिक प्रोसेस। इस पूरे पाथवे को, इस पूरे रास्ते को जिसमें एनर्जी बनी और उस एनर्जी का इस्तेमाल हुआ, उसको बोलते हैं हमने मेटाबॉलिज्म। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको प्लीज़ मार्क कर लीजिए, आपको काम आएगा। मेटाबॉलिज्म किससे मिलकर बना होता है, एनाबॉलिक प्रोसेस प्लस में कैटाबॉलिक प्रोसेस से। आई होप गाइज आपको एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी अपैरेटस और LYSOSOME, ये तीनों ही अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। गाइज अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, प्लास्टिड के बारे में, ठीक है, और हम फाइनली बात करेंगे न्यूक्लियस के बारे में। न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा 10-15 मिनट की, उसमें मैं आपको कोशिश करूंगा सब चीज़ डिटेल से समझाने की, क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उधर से क्वेश्चन भी बनता है और आपका कंसेप्ट भी बनता है। देखिए बायोलॉजी एक रटने का सब्जेक्ट नहीं है, बहुत सारे लोग बायोलॉजी का एक रटने का सब्जेक्ट बोलते हैं। बायोलॉजी में भी बेटा कॉन्सेप्ट होते हैं। अगर आपको कोई यही नहीं बताएगा कि मेटाबॉलिज्म दो प्रोसेस से मिलकर बना होता है, जैसे कि एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक, और आप बार बार मेटाबॉलिज्म पढ़े जा रहे हो, तो क्या आपको कुछ समझ आएगा? नहीं, आप सिर्फ इसको रट सकते हो बेटा। उसी तरह मेरा जो मेन मोटिव है वो आपको चीज़ें समझाना भी है, आपको कॉन्सेप्चुअल अच्छी तरह आपके दिमाग में बैठाना है, ठीक है। आई होप आपको ये सब समझ आ गया होगा। तो चलिए आप अपना ध्यान रखिए, मास्क लगाइए, घर से बाहर बिना बात मत जाइए और अपनी पढ़ाई करते रहिए। और फालतू की जो ये वेब सीरीज़ वगैरह चलती है इनको थोड़ा मत देखिए और अपने जो, अपना जो मेन फोकस है वह आप पढ़ाई पर रखिए, ठीक है। तो इससे आपको फ़ायदा होगा और आपका जो एंट्रेंस टेस्ट है वो भी क्रैक करने में आपको आसानी होगी और उसमें थोड़ा मज़ा भी आएगा पढ़ने में। फिर चलिए आप ध्यान रखिए अपना, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।